गुड मॉर्निंग दोस्तों, All In One Channel पर आपका दुबारा सौगत एक बड़ा खुलासा आया है कि भारते रेल मंत्रा लेया ने फिर दुबारा ट्रेंस रिजिम कर दिया है सभी स्टांडर पैसेंजर्स के लिए जो 15 पैर सब ट्रेंस चले थे उसके इलाबा और कुछ ट्रेंस मिला के याने कूल मिला के 200 ट्रेंस याने 100 पैर सब्पन डाउन ट्रेंस को सुरू कर दिया है बारते रेल मंत्रा लेयने कल स्वासा मंत्रा लेया के साथ में सलहा लेकर पूरे देश में 100% 200 ट्रेंज शुरू करने की अनुमती प्राप्त कर लिया है अभी ये ट्रेंज पूरे देश बर में चलने लगेंगे तो जो लोग अपने अपने घर पे फैसे हुए हैं कोई दुसरे जगा पे जाना चाहते हैं अपना करमस्तल पर और या अपना दुसरे सहर पर तो ये लोग अभी अपना जात्रा शुरू कर सकते हैं इसके लिए कुछ गाइडलेंज सरकार ने जारी किया है वो गाइडलेंज को सब्मानना पड़ेगा अभी मैंने यहाँ पे लिस्ट जो 200 ट्रेंज चलेंगे कोई भी काउंटर का टिकेट से आपको नहीं मिलेगा काउंटर पर टिकेट नहीं दिये जाएंगे और बुक करने के दोरान आप यह ध्यान रखें कि आपका सही सही चीज चैन कर रहे हैं क्योंकि नियमे कुछ सक्त होने वाले हैं जिसके काराण यह नहीं कि आपको टिकेट कर लिए और आपको चानी के अनुमती नहीं मिले यह ध्यान में रखें अगर आप अकेला या ग्रूप में ट्रेवल कर रहे हैं अगर आपको फीवर है या आपको सरीर में टेंपरेचर है तो कभी भी यह मत किजए कि आप ट्रेन में चड़ने की कोशिज करें क्योंकि उससे पहले screening होगा, screening के दोरान अगर आप पाएगे कि आपको सेरी में temperature है या आपको बुखार है तो आपको जाना नहीं दिया जाएगा कुछ रूल्चन रेगुलेशन्स में आपको पटके बता दूँगा जो इसे की लाइलें ब्लैंकेट्स नहीं मिलेंगे, खाना भी नहीं मिलेगा लेकिन अब food pledges खुला रहेंगे अगर आपको कहीं इसे खाना लेना है तो आप उन food pledges से खाना ले सकते हैं और जो cancellations and refunds के रूल से वो थाड़ा change हो गया है अगर आपको कोई single passenger आपका ticket book किया है और वो जान नहीं पा रहा है क्योंकि उसके शरी में temperature है तो उसको full refund मिलेगा अगर group में है वो अकेला बंदा जाना नहीं चाहते हैं तो फिर उसको भी full refund मिल सकते अगर ये वीडियो आपको आच्छे लेगे तो लाइक, कमेंटर, सबस्क्रीब करना ना बुटे अगर कुछ क्यों और है तो मेरे को नीचे ये whatsapp नमबर पर पूछ ले